कॉंग्रेस में योध्या में राम लला की प्रान प्रतिष्ठा का नियोता ठुकरा दिया है ना सोनिया ना खडगे ना अधीर कॉंग्रेस का कोई नेता 22 जनवरी को योध्या में नजर नहीं आएका कॉंग्रिस की इस फैसले पर बीजिपी नेताओं से लेकर अयोध्या के संतों तक सब हमलावर है लेकिस सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या मुस्लिम वोटों के लिए कॉंग्रिस से राम का बहिशकार कर दिया है क्या सी परसन हिंदू की आस्था से जादा तरजी कॉंग्रिस में 20 परसन वोटों को दी है इंडी गठपंदन एक नेता एक एक कर अयोध्या से दूरी बनाते जा रहे हैं लेकिन मोधी और योगी देश के महौल को राम और हनुमान में करते जा रहे हैं आयोध्या में ना सिर्फ राम लला की प्रान पतिश्ठा हो रही है बलकि योगी अदितनात हनुमान गड़ी से बरेली तक पवन पूत्र का ध्वज़ भी लहरा रहे हैं आयोध्या की हनुमान गड़ी से हिंदू को क्या संदेश मिल रहा है प्रभु राम और हनुमान, मोदी की हैट्रिक को कैसे आसान करने वाले हैं? प्रान प्रतिष्ठा से कॉंग्रेस के परहेज ने बीजिपी का काम कितना आसान कर दिया है? इस रिपोर्ट में मिलेगा सभी सवालों का जवाब मिल गए राम हनुमा 24 में मोदी की हैट ट्रिक का रास्ता ओ गया सा कॉंग्रेस ने ठुकराया अयोध्या का इंविटेशन क्या खत्रे में आ गया इंडी का 24 वाला मिशन राम भक्तों के अयोध्या जाने की तयारी पूरी लिकिन राम सेंडी ने बना ली दूरी हिंदुत्यों की सियासत में हनुमान का रंग घुला हनुमान गड़ी से हिंदूओं को क्या संदेश मिला अवध्यपुरी के बुलावे पर कॉंग्रेस ने अपना फैसला ले लिया है कॉंग्रेस को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का बुलावा मन्जूर नहीं राम लला की प्राण प्रतिष्ठा में न सोनिया जाएंगी न खरगे जाएंगी अधीर रंजन चौधरी ने भव्य प्राण प्रतिष्ठा से दूरी बना ली है सीपियम नेता सीता राम ये चुरी पहले ही कह चुके हैं वो अयोध्या नहीं जाएंगे सवाल है कि क्या मुसल्मान वोट के लिए राम का बहिशकार हो रहा है क्या मुसलिम वोटों के लिए हिंदू भामनाओं को आहत किया जा रहा है 80% हिंदू की आस्ता पर क्या 20% मुसलिम वोट बैंक हावी है क्या पूरे इंडिया लाइंस में सिर्फ 20% मुसलिम वोटों की लड़ाई होगी कई दिनों के सोच विचार के बाद कॉंग्रेस का ये फैसला आया है लेकिन क्या ये कैलकुलेटेड रिस्क है या कॉंग्रेस ये मान चुकी है कि 80% हिंदू उसे वोट नहीं करने जा रहा इसलिए इसकोप सिर्फ मुसलिम वोटों का बचा है कॉंग्रेस के इस फैसले से हिंदूों में क्या मैसेज गया मोदी योगी रामभक्ती और रामभक्त के द्वच को उचा करते जा रहे हैं लेकिन एक केकर इंडी गड़ बंधन के नेता अयोध्या में 22 जन्वरी को होने वाली प्राण प्रतिष्ठा से दूरी बनाते जा रहे हैं आने वाले समय में देश का बच्चा बच्चा इनसे सवाल पूछेगा सत्य तो ये है कि भगवान राम का ये मंदिर भगवान राम के सिर्फ प्रत्यक्ष मानने वालों का नहीं इस परंपरा को मानने वालों के लिए था तो आने वाले समय में इन लोगों को जवाब तो देना ही पड़ेगा इन लोगों ने अपने पैर पे बड़ी नुकिली-नुकिली कुलाडियां मार दी मलकार खरगे ने और शोनिया गांधी जी और जिस प्रकार से राम जनमभूम का निमंतरन को उन्होंने ठुकराया है दुरभाग की बात है हम लोग सुरू से ही कह रहे थे कि ये काल्लेमी वाले रूप धारन करने वाले कॉंग्रेशी कभी राम जनमभूम मंदिर भब दिव न निमंतरन दिया राम भक्तों ने निमंतरन दिया आपने राम भक्त के निमंतरन को इस प्रकाश ठुकरा दिया रहा न कुल कोई रोबन हारा यस होगा हाल तुम्हारा कि इंडी अलाइंस ने सोनिया जी के नेत्रितों में कॉंग्रेस के नेत्रितों में बार बार सनातन धर्म की उपेक्षा की अपमानित किया अब इंडिया लाइंस के नेताओं द्वारा प्राण प्रतिष्ठा के पुण्य आमंत्रन को ठुकराना उनकी सनातल विरोधी सोच को दर्शाता है उधर पूरी लगन से योगी अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तयारियां करवा रहे हैं और उसी आस्था से रामभक्त हनुमान की सेवा में भी हाजिर है हनुमान गढ़ी से बरेली तक योगी हनुमान मैं हो गए है हिंदुत्यों की सियासत में श्रीराम के साथ पमनपुत्र हनुमान का जो रंग घुला वो अयुध्या के साथ पैरलल चल रहा है क्योंकि राम लला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद अयुध्या में जिन करोडों राम भक्तों का तान्ता लगेगा वो राम मंदिर से पहले हनुमान गढ़ी जाएंगे मोदी भी पहले यहीं आते हैं योगी भी यहीं आते हैं यहां श्री हनुमान बाल रूप में विराजते हैं अयोध्या से हिंदुत्यों पर बीजेपी का संदेश संपूर है राम भी उसके हैं, हनुमान भी उसके हैं, मंगलवार को योगी हनुमान गड़ी में आस्था का दिया जलाते हैं, परिक्रमा करते हैं तो बुधवार को बरेली में बजरंग बली की प्रतिमा का अनावरण करते हैं हयोत्या में 500 वर्सों के बाद 25 जंडरी को प्रणान मुंत्री मोधी जी के करकमों से प्रवराम हयोत्या में अपने भपे मंदिर में दिराज्वान होंगे तो देश ही नहीं पुरी दुनिया के अंतर जहां कहीं विश्चना पंधर्मा उतंपी नहीं रहता है उसको तो दराफ के वोकी होगी ही उसके चेरे पर एक उसाली तो होगी मेरा इमाना है बाद 25 जंडरी का कारिक्राफ दुनिया के अंतर चाहां कहीं बिस्ट प्रवस्च्ट को कुचला गया होगा उन्हें एक आस है उनके लिए विस्ट जंपरी का काईक्राफ और आपको अपने तरीके से काईक्राफ प्रारा मतरें संदेश साफ है राम ना मिलेंगे हनुमान की बिना लेकिन ये मैसिज किसके लिए है ये भी देख लीजिए मध्य परदेश विधान सभा चुनाओं में कमलनात हनुमान मैं हो गए थे सुन्दर कांड का पाठ करवा रहे थे कॉंग्रिस दफ्तर में हनुमान चालीसा पढ़ी जा रही थी बीजेपी के रामबान की कार्ट में शुरी हनुमान के नाम को सियासी मैदान में उतार दिया गया था इतना ही नहीं MP चुनाओं में शिवराज सिंग चौहान के सामने कॉंग्रिस ने रामाय टु हनुमान का करदार निभाने वाले विक्रम मस्तल को मैदान में उतारा था मध्यपरदेश के मौझूदा नेता पृतिपक्ष उमंग सिंगार ने तो आदिवासी वोड बैंक की पॉलिटिक्स में भी हनुमान जी को उतार दिया था और उन्हें आदिवासी बता डाला था इससे पहले UP विधानसवा चुनाओं में अखलेश यादव गदा लेकर घूम रहे थे समाजवादियों की लाल टोपी को अखलेश यादव श्री हनुमान का रंग बता रहे थे प्रियंका गांधी और केजरिवाल भी बजरंग बली के दरबार में मत्था टेकने पहुँच गए थे लेकिन 24 में बीजेपी के विरोधियों को वो मौका भी मिलता नजर नहीं आ रहा क्योंकि 24 के चुनाओं के सेंटर में अयोध्या है क्योंकि यहां राम मंदिर भी है हनुमान गड़ी भी है हनुमान गड़ी पर माथा टेकने के बाद ही राम लड़ा के दर्शन हो सकते हैं करोडों हिंदूओं के लिए हनुमान गड़ी का महत्व राम मंदिर से कम नहीं आपको बताएंगे कि हिंदूत्य की सियासत में श्री राम के सामने उनके भक्त हनुमान को क्यों खड़ा किया गया लेकिन उससे पहले चलते हैं हनुमान गड़ी हनुमान गड़ी का ये पूरा एरिया बावन एकड में फैला है मानिता है कि राम लला के दर्शन से पहले हनुमान गड़ी में जाकर हनुमान जी की पूजा अर्चना की जाती है और उनसे प्रभू श्री राम से मिलने की इजाज़त मांगी जाती है यहां हनुमान जी की प्रतिमा दक्षणा मुखी है साथ ही बाल हनुमान के साथ माता अंजनी की भी पृतिमा है जिसमें बाल हनुमान अपनी माता अंजनी की गोद में लेटे हैं हनुमान गड़ी मंदिर सर्यू नदी के दाहिने तट पर है जो एक गुफा मंदिर है